इस महीने की सैलरी और पेंशन का एडवांस भुगतान, महँगाई भत्ते में बढ़ोतरी और तीन महीने का डीए एरियर सरकारी कर्मचारियों और पेंशन भोगियों के लिए आज की तीन बड़ी अपडेट। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हम सभी का फिर से एक और नए वीडियो में। त्यौहार का सीजन शुरू हो चुका है और सरकारी कर्मचारियों को केंद्र सरकारों के साथ साथ राज्य सरकारों ने भी तोहफे देना शुरू कर दिया है। तो पहला बड़ा फैसला यहाँ पर केंद्र सरकार के द्वारा लिया गया है। 21 अक्टूबर 2024 को वित्त मंत्रालय के द्वारा एक आदेश जारी कर सभी कर्मचारियों और पेंशन भोगियों को जुलाई 2024 से मिलने वाले महँगाई भत्ते की दरों का ऐलान कर दिया है। आदेश में कहा गया है कि केंद्रीय कर्मचारियों को 1 जुलाई 2024 से तीन फीसदी अतिरिक्त महँगाई भत्ता दिया जाएगा और इस बढ़ोतरी के बाद कर्मचारियों और Pensioners का महँगाई भत्ता बढ़कर तिरपन फीसदी हो गया है। जैसे कि यह महँगाई भत्ता जुलाई 2024 से लागू रहेगा और आदेश अक्टूबर में जारी किया गया है। तो कर्मचारियों और Pensioners को जुलाई से लेकर सितंबर 2024 तक यानी कि तीन महीने का डीए एरियर मिलेगा और इस महीने उन्हें बढ़ी हुई दर से महँगाई भत्ता और महँगाई राहत का भुगतान किया जाएगा। तो ये पहली और बड़ी खबर लाखों सरकारी कर्मचारियों के लिए। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको एक बात और बता दें कि तिरपन फीसदी महँगाई भत्ता होने के बाद आपकी नई सैलरी कितनी होगी और आपको पिछले तीन महीने का डीए एरियर कितना मिलेगा, इसके संबंध में हमारे चैनल पर वीडियो डाला हुआ है, उन्हें आप देख सकते हैं, जिससे आपको ये पता लग जाएगा कि आपकी मंथली सैलरी कितनी बढ़ने वाली है और आपको तीन महीने का डीए एरियर कितने मिलने वाला है। उन वीडियो का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उन्हें आप एक बार जरूर देख लें। उसके बाद में अगली खबर यहाँ पर जुड़ी हुई है अक्टूबर महीने की सैलरी और पेंशन का एडवांस भुगतान किए जाने को लेकर। तो यहाँ पर उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और बिहार राज्य सरकारों के द्वारा आदेश जारी कर दिए हैं। आदेशों के अनुसार इन राज्य सरकारों के कर्मचारियों और पेंशन भोगियों को इस महीने की सैलरी का advance payment किया जाएगा। तो पहले यहाँ पर जान लेते हैं कि उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा जो आदेश जारी किया गया है उस आदेश में तो यहाँ पर कहा गया है कि मौजूदा नियमों के अनुसार कर्मचारियों को महीने की सैलरी का भुगतान अगले महीने की एक या दो तारीख को किया जाता है, लेकिन इस बार 31 अक्टूबर को दीपावली होने की वजह से ये फैसला लिया गया है कि सभी कर्मचारियों को इस महीने की सैलरी का भुगतान 30 अक्टूबर से पहले पहले कर दिया जाएगा। ये बड़ी खबर उत्तर प्रदेश से। और उसके बाद में अगला फैसला यहाँ पर लिया गया है मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा। तो मध्य प्रदेश सरकार ने भी 21 अक्टूबर 2024 को ही आदेश जारी कर कहा है कि दिवाली त्यौहार को ध्यान में रखते हुए राज्य सरकार के सभी कर्मचारियों को इस महीने की सैलरी और पेंशन का भुगतान 28 अक्टूबर 2024 और उससे पहले कर दिया जाएगा। उसके बाद में तीसरा बड़ा फैसला लिया गया है बिहार राज्य सरकार के द्वारा, और बिहार राज्य सरकार इन दोनों राज्य सरकारों से भी एडवांस हो चुकी है। और बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने एक बड़ा ऐलान करते हुए कहा है कि राज्य सरकार के कर्मचारियों और पेंशन भोगियों को इस महीने की सैलरी और पेंशन का भुगतान 25 अक्टूबर से पहले पहले कर दिया जाएगा, यानी कि अगले तीन दिन में बिहार राज्य सरकार के कर्मचारियों और पेंशन भोगियों को सैलरी और पेंशन का भुगतान कर दिया जाएगा। तो इस तरीके से ये बड़ी खबरें सरकारी कर्मचारियों और पेंशन भोगियों के लिए। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करते हैं जानकारी आपके फायदे की रही होंगी। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें, चैनल सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर लें, ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लें, जिससे हर एक फ़ायदेमंद जानकारी आप सबसे पहले देख पाएंगे।